MNT News Network को सब्सक्राइब करें, लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन दबाकर जनजागृति की मुहिम में जुड़े रहें।
आज के विषय में आपका क्या अनुमान है?
जहां तक जो आपका विषय, जो विषय आपने चर्चा सत्र में रखा है, ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है। इसलिए है कि इसकी बुनियादी कारणों पर जाना चाहिए हमें, क्योंकि 26 जनवरी 1950 से जब से देश लागू हुआ, तब से इस देश में चाहे कांग्रेस हो चाहे भाजपा हो, दोनों ने स्लोगन से सरकार चला रही है।
जी हाँ।
स्लोगन, ये मुफ्त में राशन और मुफ्त में वैक्सीन, ये स्लोगन है। और स्लोगन इसलिए है कि इस देश में जो शिक्षा का जो अधिकार हमारे संविधान ने दिया है, उस शिक्षा के अधिकार को सत्ता में बैठे हुई शासक जातियों ने आज तक उसको सही तरीके से अमल में नहीं लाए।
जी हाँ।
इसलिए ये सारी समस्या का जड़ है कि जो अनपढ़ आदमी होता है वो बड़े आसानी से भ्रम में आ जाता है कि मुफ्त में राशन और मुफ्त की जो बात है, वो जानता ही नहीं कि हमारे लिए क्या संविधान में, हमारे लिए संविधान में क्या जो व्यवस्था है। क्योंकि जो ये शासक जातियां हैं जिनके हाथ में आज सत्ता है, वो संविधान से कोई मतलब नहीं उनका है, उनका मतलब है धर्मशास्त्रों से। और धर्मशास्त्रों में लिखा हुआ है, स्त्री शूद्रो विद्या न अध्येताम, स्त्री और शूद्रों को शिक्षा मत दो। तो जो इस देश का मूल निवासी बहुजन समाज है, जो इन आर्य ब्राह्मणों की सामाजिक व्यवस्था में वो शूद्र कहा जाता है, उन लोगों के लिए भारतीय संविधान में व्यवस्था है, देश के हर नागरिक को बराबर का अधिकार है। यानी जिस तरीके से एक पिता की संपत्ति में उसके हर बच्चे को बराबर का अधिकार होता है, उसी तरीके से इस राष्ट्र की संपत्ति में देश के हर नागरिक को बराबर का अधिकार होना चाहिए। इसलिए हमारे संविधान निर्माता बाबा साहब Dr Ambedkar और संविधान सभा ने इस बात को स्वीकार किया है और संविधान की प्रस्तावना में उन्होंने ये बात को उजागर किया है कि इस देश के सभी नागरिकों को सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस और पॉलिटिकल जस्टिस देने की गारंटी संविधान करता है। लेकिन वो जो सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस ये देने की बात है, ये आज तक लागू नहीं हुआ। तो जब लागू नहीं हुआ तो अब सवाल है कि सत्ता कैसे चले। सत्ता चलाने के लिए इन्होंने भ्रम का रास्ता अपनाया है। और ये दोनों पार्टियां क्या स्लोगन देती हैं? अयम निजः परवेत्ति गणना लघुचेतसाम उदार चरिता नाम तु वसुधैव कुटुंबकम।
यानी ये अपना, ये पराया, ये सब लघु बुद्धि के लोग, कम बुद्धि के लोग करते हैं, पराया अपने की बात कम बुद्धि के लोग करते हैं, और उदार चरित्र वालों के लिए सारा विश्व अपना है। यानी वसुधैव कुटुंबका का नारा कांग्रेस ने भी दिया, वसुधैव कुटुंबका का नारा जो है ये भाजपा ने भी दिया। तो आप खुद देख सकते हैं कितना वसुधैव कुटुंबकम है। पड़ोस में, खान पान में, उठन बैठन, बोलचाल, ये तीन चीजें महत्वपूर्ण होती हैं, जिनको ये हिंदू कहते हैं, जिनको शूद्रों को हिंदू कहते हैं, इस देश के मूल निवासी बहुजन समाज को, उनके लिए शिक्षा का दरवाजा बंद है। आप खुद सोचिए, हम धर्म की धारणा जो होती है मानव हित में होती है। इस्लाम की धार्मिक पुस्तकों में लिखा हुआ है, पालने से लेकर कब्र तक इल्म हासिल करो। लेकिन उधर दूसरी तरफ हिंदू धर्म शास्त्रों में लिखा है, स्त्री शूद्रो विद्या न देता, स्त्री और शूद्रों को शिक्षा मत दो। जो ये व्यवस्था है, स्त्री और शूद्रों को शिक्षा न दो, शासक जातियां जिनके हाथ में आज सत्ता है वो संविधान से नहीं बधी हैं, वो अपनी आर्यों की संस्कृति से बधी हैं। और आर्यों की संस्कृति जो है वो इस देश के मूल निवासियों को शिक्षित नहीं करना चाहती है, क्योंकि शिक्षित करने से अगर उनको अकल आ जाएगी तो वो संविधान में जो संवैधानिक व्यवस्था है, जो लोगों को हक अधिकार मिला हुआ है, और उसको वो जान जाएंगे तो वो जन आंदोलन छेड़ेंगे, और जन आंदोलन के कारण इस देश में वो सत्ता हासिल कर सकते हैं। अगर इस देश के मूल निवासियों के हाथ में सत्ता चली गई, इस देश के ऊंची जाति जिनको कहते हैं, जिनको द्विजाति कहते हैं, इनका एकाधिकार सभी क्षेत्रों से, सभी संस्थाओं से एकाधिकार खत्म हो जाएगा। इसलिए ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि ये सत्ता इनके हाथ में जाए। इसलिए लोग, हमारे समाज के लोग, यहाँ का माइनॉरिटीज, यहाँ का जो है, यहाँ का एससी एसटी ओबीसी जो भारत के मूल निवासी हैं, इनको शिक्षा से वंचित इसलिए किया गया, इनके अकल पर ताला इसलिए लगाया गया कि गलत और सही का जो है आकलन नहीं कर सके। इसलिए शिक्षा का जो प्रौढ़ शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा, ये सब नौटंकियां जो देश में की गई कांग्रेस से लेकर आज तक, इसमें हमारे लोग जो है शिक्षा से वंचित हैं, आज भी भारी संख्या में हैं। इस्लाम में लिखा जरूर है कि कालने से लेकर कब्र तक इल्म हासिल करो, लेकिन आपके सामने समस्या है कि सत्ता किसके हाथ में है। क्या इस्लाम की चलेगी वहां पर? क्या वहां पर नैतिकता की बात चलेगी? वहां पर जो इन्होंने ब्राह्मणों की जो बनाए हुए धर्मशास्त्र है, उनके माध्यम से इस देश की सत्ता चल रही है। इसलिए जो मुफ्त में राशन और मुफ्त में जो है वैक्सीन का मामला है, सवाल ये पैदा होता है कि ये इमदाद जो बांट रहे हैं, कांग्रेस इमदाद बांटती रही, अधिकार की बात नहीं की। भाजपा इमदाद बांटती है जब चुनाव आता है। 2022 का चुनाव आने वाला है, उसको ध्यान में रखते हुए ये सत्ता में बैठे हुई शासक जातियां पूरे देश में बड़े बड़े बोर्डों पर लिखवा रखा है, मुफ्त में राशन, मुफ्त में जो है ये इनके बाप की जो है ये वो है क्या, इनके बाप ने जो है राशन और दिया है। इस देश के लोगों का अधिकार है, इस देश की हर हर क्षेत्र में हर संवैधानिक संस्था पर इस देश के हर नागरिक का अधिकार होना चाहिए। लेकिन अधिकार से वंचित करने के लिए इस देश के एससी को, एसटी को, ओबीसी को, माइनॉरिटीज को, सभी को अधिकार वंचित का ये स्लोगन है, मुफ्त में राशन, जिससे कि ये लोग झांसे में आ जाएं और झांसे में आकर इनको पुनः सत्ता सौंप दें। ये बहुत बड़ी साजिश है। इस साजिश को समझने की जरूरत है। जब इस देश का आम आदमी नहीं समझेगा तो समस्या खड़ी हो जाएगी कि ये कैसे जो है जो है ये ये समस्या का समाधान होगा। ये हमारे सामने बहुत बड़ी चुनौती है। तो सवाल ये है कि हमारे लोग इमदाद की लाइन में क्यों खड़ी है? किसने उनको इमदाद की लाइन में खड़ा करने के लिए कौन जिम्मेदार है? क्या इस देश की शासक जातियां जिनके हाथ में सत्ता है उन्होंने खड़ा किया है? उनको अधिकार इन्होंने क्यों नहीं दिया? आज अगर हमारे समाज के लोग बेबस हैं, लाचार हैं, ये जो जितनी भी समस्याएं हैं उसकी जड़ आर्य ब्राह्मणों के हाथ में जो सत्ता है वो है और कोई दूसरा नहीं है। ये हमें बरगलाते हैं, पिछले जन्म के कर्मों का तुम फल भोग रहे हो, यानी तुम गरीब हो, बेबस हो, लाचार हो, इसलिए कि तुमने पिछले जन्म में गड़बड़ किया था, अच्छे काम नहीं किए थे, इसलिए तुम्हारी ये बदहाल स्थिति है। तो इस बदहाल स्थिति के लिए यज्ञ करो, हवन करो, पूजा पाठ करो, देव दर्शन करो, चार चार चारों धामों की यात्रा करो। ये अनपढ़ लोग ही इस पर चर, वो नहीं, अनपढ़ लोग इस पर जो है कोई दिमाग नहीं लगाएगा, वो मान लेगा, इनकी बात मान करके इनके धर्म स्थलों पर जाता है, पैसा चढ़ाता है, जो अपनी गाढ़ी कमाई है उसको भी लुटा देता है। तो इस तरीके से ये जो साजिश है, मुफ्त में राशन और मुफ्त में ये जो वैक्सीन का मामला है, क्या इस देश का नागरिक टैक्स नहीं देता है? क्या इस देश का नागरिक जो जो मेहनत करता है वो इसका है या मोदी का है या अमित शाह का है? ये किसी व्यक्ति का नहीं है, ये संविधान इस देश के सभी नागरिकों का है। संविधान सभा ने इस देश के हर नागरिक को social justice, economic justice, political justice और साथ साथ सभी को समान अवसर प्रदान करने के लिए प्रतिनिधित्व की व्यवस्था किया है। क्या इस देश में प्रतिनिधित्व दिया गया? इनसे पूछिए कि तुम जो वैक्सीन और इसका प्रचार कर रहे हो, ये तुम्हारी ड्यूटी नहीं है।
एक सत्ता की ड्यूटी है, इस देश के, इस देश में कोई भिखारी नहीं होना चाहिए। शर्म है इस देश के लिए, किसी और देश में भिखारी नहीं मिलेंगे, लेकिन इस देश में भिखारी अगर हैं, इस देश की जो सामाजिक व्यवस्था है उसकी वजह से है। अगर इस देश में कोई निरादृत है, जितना निरादृत है उतना ही दरिद्र है। इनकी व्यवस्था में इस तरह की व्यवस्था है, इसलिए इनको संविधान से कोई लेना देना नहीं है। ये चाहते हैं अपने पूर्व की स्थिति लाना चाहते हैं। और अमित शाह ने कहा है कि हम 25 साल के अंदर भारत का प्राचीन गौरव वापस लाएंगे। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि हम इनके कमर में झाड़ू और गले में मटका बांध कर छोड़ेंगे। वो कार्रवाई चल रही है। इसलिए आज इस देश में जन आंदोलन की जरूरत है। यहाँ का एससी, यहाँ का एसटी, यहाँ का ओबीसी, यहाँ का अल्पसंख्यक, सभी को एकजुट होकर के जन आंदोलन लेकर के खड़ा करना होगा। और इस देश की सत्ता जब तक इस देश के मूल निवासियों के हाथ में नहीं आएगा, हम जो है इन, हम अपने लोगों को कुछ नहीं हासिल करा सकते हैं। ये हमारे लिए समस्या है साथियों। धन्यवाद।
जी हाँ, जी हाँ।